गाइस, मैं हूं Irshad Ali, welcome to Target Sarkari Naukri. जूनियर शिक्षक भर्ती की तैयारी में सामान्य अध्ययन में आज संविधान का प्रैक्टिस सेट नंबर हम नौ डिस्कस करेंगे। संविधान की ये हमारी चैप्टर वाइज सीरीज है, जिसमें आज जो चैप्टर हम लेने वाले हैं वो बेहद खास है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। हम बात कर रहे हैं पंचायत और नगर पालिकाओं की। इस पर आधारित प्रश्न अवश्य ही परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। आइए शुरुआत करते हैं। वीडियो को कीजिए लाइक, जो लोग इस चैनल पर नए हैं वो सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज का पहला सवाल देखिए, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, पंचायती राज विषय है। पंचायती राज विषय है। आइए शुरुआत करते हैं डिस्कशन की। एक प्रश्न के साथ कई के सारे प्रश्नों को हम देखेंगे। यहां पर हम जानते हैं जो हमारा संविधान है हमारे देश का, उसमें कुल 12 अनुसूचियां हैं, 12 शेड्यूल हैं, जिसमें से शेड्यूल नंबर 7, अनुसूची 7 बात करती है संविधान की सूचियों के बारे में। संविधान की सातवीं अनुसूची, संविधान की सातवीं अनुसूची बात करती है संविधान की सूची यानी लिस्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन की। लिस्ट का क्या मतलब है यहां पर? तो भारत के संविधान में सातवीं अनुसूची में तीन लिस्ट, तीन सूचियों के बारे में जिक्र किया गया है। इसमें पहली लिस्ट है यूनियन लिस्ट या संघ सूची बोलते हैं इसको। दूसरी लिस्ट है स्टेट लिस्ट या इसको राज्य सूची कहते हैं। तीसरी है कॉन्करेंट लिस्ट, इसे समवर्ती सूची हम कहते हैं। इन सूचियों का क्या मतलब है? इन सूचियों में कुछ विषय लिखे हुए हैं। अगर हम बात करेंगे यूनियन लिस्ट की संघ सूची की, तो संघ सूची में ऐसे विषय लिखे हुए हैं जिन पर कानून बनाने का हक केवल केंद्र सरकार को है, यूनियन को है, यानी संसद को होता है। अगर हम राज्यों की बात करें राज्य सूची की, तो राज्य सूची में ऐसे विषय लिखे हुए हैं जिन पर केवल राज्य ही अपने राज्य के लिए कानून बना सकते हैं। अगर राज्य सूची के विषय को देखें तो इन पर केंद्र का कोई हस्तक्षेप नहीं होता है जो राज्य सूची में शामिल होते हैं, और जो विषय इसमें यूनियन लिस्ट में लिखे हुए हैं उन पर राज्यों का कोई हस्तक्षेप नहीं होता है। अगर हम बात करें कॉन्करेंट लिस्ट की, समवर्ती सूची की, तो समवर्ती सूची में ऐसे विषयों को शामिल किया जाता है जिसमें संघ यानी केंद्र भी कानून बना सकता है पूरे देश के लिए, और अगर चाहे तो कोई भी राज्य अपने राज्य के लिए इन समवर्ती सूची के किसी भी विषय पर कानून बना सकते हैं। तो ये होती है हमारी लिस्ट। अगर हम बात करें किसकी, यूनियन लिस्ट की, तो यूनियन लिस्ट में कितने विषय हैं टोटल, कितने हैं? 97 विषय हैं। ये इतना लिखा जाता है, लेकिन अगर अभी आप देखोगे तो ये 100 हैं। कुल विषय अगर वर्तमान में है तो वो 100 विषय हैं, लेकिन शुरुआत में कितने थे? 97। अब कौन-कौन से ऐसे विषय हैं जो यूनियन लिस्ट में शामिल किए जाते हैं उनको समझिए। जैसे रक्षा है, डिफेंस है, है ना, सैन्य बल होते हैं, मिलिट्री फोर्सेस हैं, परमाणु है, न्यूक्लियर पावर है, मिनरल्स हैं, सीबीआई है, एक्सटर्नल अफेयर्स हैं हमारे विदेशी मामले, संयुक्त राष्ट्र संघ है, फॉरेन पॉलिसीज है हमारी, नागरिकता है, इन पर कानून बनाने का अधिकार केंद्र को होता है यानी संसद को होता है।
स्टेट लिस्ट की हम बात कर रहे थे। स्टेट लिस्ट में कुल मिलाकर के कितने विषय हैं? छियासठ विषय शुरुआत में थे, लेकिन वर्तमान में अभी इकसठ हैं, सिक्सटी फ़र्स्ट, ठीक है। और इसमें कौन कौन से आते हैं? यानी राज्य राज्य के पास कौन कौन से विषय हैं? जैसे लोक प्रशासन है राज्य में, तो उस पर कानून केवल राज्य बना सकते हैं। जैसे जेल है, जेल पर कानून बना सकते हैं कौन? राज्य। ऐसे ही लोकल गवर्नेंस, जिसको हम बोलते हैं स्थानीय सुशासन, और जो स्थानीय सुशासन है इसी में ही आता है हमारा पंचायती राज। तो पंचायती राज स्थानीय सुशासन है और ये स्टेट लिस्ट का सब्जेक्ट है। अब ऑप्शन में देखो राज्य की सूची पर, ये इसका आंसर हो जाएगा। और किस पे बना सकते हैं राज्य कानून? पब्लिक हेल्थ को लेकर, शराब को लेकर, विकलांगों के लिए, सड़कों के लिए, एग्रीकल्चर, सिंचाई, लैंड, भूमि, स्पोर्ट्स, एंटरटेनमेंट, राज्य में इतनी सारी चीजों पर कानून बना सकते हैं कौन? राज्य सरकारें। लास्ट वाली लिस्ट है कॉन्करेंट लिस्ट। कॉन्करेंट लिस्ट में इसमें कुल विषय जो पहले तो जो थे सैंतालीस थे, अभी वर्तमान में कितने हैं? बावन। इसमें कौन कौन से विषय आते हैं? जैसे मैरिज और, और मैरिज पर जो है कौन बना सकता है कानून? दोनों ही बना सकते हैं, केंद्र और राज्य। तो यहाँ पर कॉन्करेंट लिस्ट में जैसे फॉरेस्ट है, वन, वाइल्ड लाइफ, वन्यजीव, एजुकेशन यानी शिक्षा, इन पर कानून कौन बना सकते हैं? दोनों ही, चाहे कानून बना ले राज्य चाहे केंद्र सरकार। तो ये तीनों इसमें आते हैं। बहुत सारे ऐसे जैसे फैक्ट्रीज है, प्राइस कंट्रोल है, है ना, इन ये भी किसमें आएँगे? कॉन्करेंट लिस्ट में। तो ये तो परीक्षा में जरूर पूछे जाते हैं, इसलिए यहाँ मेंशन कर दिए गए हैं अभी आपको। पॉपुलेशन कंट्रोल पर भी राज्य ही बनाएँगे। फैमिली प्लानिंग को लेकर पॉपुलेशन कंट्रोल, जनसंख्या नियंत्रण और परिवार नियोजन भी कॉन्करेंट लिस्ट का ही विषय है, ठीक है। तो ये सारा आपका रिकैप एक तरीके से कर दिया है रिवीजन यहाँ इस क्वेश्चन का। पहले का आंसर आप कर सकते हैं ऑप्शन सी करेक्ट है। सवाल नंबर अगला बेहद इंपॉर्टेंट, तो एक बेस बन गया आपके क्वेश्चंस का यहाँ से। भारत में पंचायती राज व्यवस्था जो है इसका शिल्पी किसको कहा जाता है? Architecture of Panchayati Raj in India किस व्यक्ति को कहा जाता है? यानी किस व्यक्ति द्वारा सुझाए गए मॉडल को आज भी हमारे देश में पंचायती राज पर या पंचायती राज के विषय में लागू किया जाता है? अगर हमारे देश को आप देखते हैं, हमारे देश में छह लाख चालीस हजार से ज्यादा गाँव गाँव हैं, और गाँव में अगर आप देखो सुख सुविधाएँ जो होती हैं, जैसे अगर कोई ज्यादा ही पिछड़े गाँव अगर आप देखते हैं तो उसमें पानी के लिए पीने की व्यवस्था में आप कर सकते हैं, जैसे कुएँ, तालाब का इंतजाम या नलों का इंतजाम, वहाँ पर नालियों की व्यवस्था गाँव के अंदर, विद्यालय की व्यवस्था, है ना, या हैंडपंप जो आप देखते हैं सरकारी नल वगैरह जो लगते हैं, नहरें बनवा बनवा दी हैं गाँव में, है ना। इस तरह की जो सुविधाएँ होती हैं गाँवों के अंदर, इन इनको बोलते हैं हम क्या? सार्वजनिक सार्वजनिक सेवाएँ, पब, आ, इनको बोलते हैं हम पब्लिक सर्विसेज। इन सारी सुविधाओं को गाँव में अरेंज कराने के लिए, उपलब्ध कराने के लिए, और जितनी भी समस्याएँ गाँव वालों की होती हैं उनका निराकरण एक तरीके से उनको उनको सॉल्व करने के लिए एक गाँव का गाँव की एक व्यवस्था बनाई जाती है। इस व्यवस्था को नाम दिया जाता है पंचायत व्यवस्था। और हमारे देश में जो पंचायत व्यवस्था इस वक्त है वो सुझाई थी हमें किसने? बी आर मेहता ने।
बलवंत राय मेहता ने। तो बलवंत राय मेहता को ही कहा जाता है पंचायती राज व्यवस्था का शिल्पी या शिल्पीकार, architect architect of Panchayati Raj in India B R Mehta, या इन्हीं को बोलते हैं बलवंत राय मेहता। तो हमारे देश में गांवों में शासन के लिए, गांवों के शासन को अच्छा बनाने के लिए बलवंत राय मेहता की अध्यक्षता में एक समिति बनाई गई साल उन्नीस सौ सत्तावन में। इस समिति के अध्यक्ष थे, हेड थे कौन? बलवंत राय। जो अध्यक्ष जिन, जो अध्यक्ष होते हैं उन्हीं के नाम पर कोई भी कमेटी जो होती है उन्हीं के नाम पर होती है जो अध्यक्ष होते हैं उस समिति के। साल उन्नीस सौ सत्तावन कई बार ये प्रश्न पूछा हुआ है। तो सवाल आता है बलवंत राय मेहता समिति किससे संबंधित है? स्थानीय सुशासन से, लोकल गवर्नेंस। जो पंचायती राज है इसी को हम स्थानीय सुशासन बोलते हैं, यानी अपने ही लोगों का शासन, यानी उस गाँव के लोगों का ही शासन। लोकल गवर्नेंस या स्थानीय सुशासन संबंधित है, जिसमें बलवंत राय ने, बलवंत राय मेहता ने इन्होंने गांवों के लिए तीन स्तरीय, त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था को बताया, जिसमें पहले स्तर पर ग्राम पंचायत, फिर पंचायत समिति, फिर जिला परिषद, ये तीन स्तरीय व्यवस्था सुझाई, जिसे हम त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था या स्थानीय सुशासन या बलवंत राय मेहता समिति ने ये सब सुझाव दिए थे। और यही मॉडल हमारा, हमारे देश के सभी राज्यों में लागू है। ऐसा भी है किसी राज्य में तो ये दो ही आ, किसी में, किसी राज्य में तो दो ही स्तर लागू हैं, किसी में तीन हैं, ऐसे भी हैं, और कई राज्य ऐसे जिनमें तीनों स्तर लागू हैं। सवाल नंबर नेक्स्ट रहेगा, अशोक मेहता समिति ने किसकी सिफारिश की थी? अब हम ये लोग ये याद रखेंगे, इसमें जो पंचायती राज व्यवस्था है हमारे देश में उससे संबंधित कुछ समितियाँ बनाई गई थी, यानी बलवंत राय मेहता समिति जो हमने पढ़ी थी उन्नीस सौ सत्तावन में, उसके बाद भी कुछ और समितियाँ आई थी इनके रिफॉर्म्स के लिए कि कौन से अच्छे मॉडल हो सकते हैं किसी गाँव के लिए। तो इसमें जो क्वेश्चन का फ्रेम है पहले उसी को समझिए, डिटेलिंग में अभी आप नहीं जाइएगा। क्वेश्चन का फ्रेम समिति पर बेस्ड है, तो यहाँ समझिए इसको। बलवंत राय मेहता समिति जो आई थी साल उन्नीस सौ सत्तावन में, जो कि पंचायती राज व्यवस्था पर बनी थी ये समिति, इसने त्रिस्तरीय, त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था का सजेशन दिया था हमारे देश के लिए। उसके बाद में साल 1977 में एक और समिति आई जिसका नाम था अशोक मेहता समिति। ये भी किससे संबंधित थी? पंचायती राज व्यवस्था से ही संबंधित थी। अशोक मेहता समिति ने क्या किया, इस त्रिस्तरीय ढांचे की जो समिति बनी थी इसकी जगह पर इन्होंने कहा कि द्विस्तरीय स्ट्रक्चर होना चाहिए पंचायती राज का गांवों में। और दो स्तर कौन कौन से सुझाए इन्होंने, इसमें एक तो जिला, एक तो जिले के स्तर पर जो डिस्ट्रिक्ट होता है, जिले के स्तर पर एक जिला परिषद होना चाहिए और मंडल के स्तर पर जो है मंडल पंचायत होना चाहिए, ऐसे इन्होंने सुझाव दिया।
लेकिन इस समिति की जितनी भी सिफारिशें थी उनको रिजेक्ट कर दिया गया। तो ये द्विस्तरीय पर आधारित थी। हमारा सवाल क्या है, अशोक मेहता समिति ने निम्नलिखित में से किसकी सिफारिश की थी? पंचायती राज की भी सिफारिश की थी, लेकिन कौन से स्तर के लिए? द्विस्तरीय सरकार के लिए गांवों में। तो इसका आंसर तो बी ऑप्शन हो जाएगा। इसके बाद एक और समिति आई थी, doctor P V K, doctor P V K Rao समिति साल उन्नीस सौ पिचासी में आई थी ये। इसने चार स्तर सुझाए थे, जिसमें शामिल थे कौन कौन से? राज्य स्तर पर एक राज्य विकास परिषद होना चाहिए, जिला स्तर पर जिला परिषद होना चाहिए, मंडल स्तर पर मंडल परिषद होना चाहिए, और मंडल स्तर पर जो है मंडल पंचायत होना चाहिए, गाँव स्तर पर गाँव सभा होनी चाहिए। तो ये चार स्टेजेस इसने सुझाए थे साल उन्नीस सौ पचासी में डॉक्टर पी वी के राव समिति ने, इसको भी रिजेक्ट कर दिया गया। तो ये रिजेक्ट की लिस्ट में है, ये ये भी रिजेक्ट कर दी गई थी, अस्वीकार कर दिया एक तरीके से इन मॉडल्स को। इसके बाद में आई थी डॉक्टर एल एम सिंघवी समिति साल उन्नीस सौ छियानवे में, सॉरी छियासी में, पी के थुंगन, पी के थुंगन समिति आई थी साल उन्नीस सौ अठासी में। तो इन्होंने अलग अलग सिफारिशें की थी। बस आपको क्वेश्चन में यहाँ जो याद रखना है उसको समझिए कि पंचायती आपसे पूछेगा इनमें से कौन सी, इनमें से कौन सी समिति पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित नहीं है। ये पाँचों की पाँचों पंचायती राज व्यवस्था में सुधार के लिए, रिफॉर्म्स के लिए बनाई गई थी, जिसमें से जो लागू है हमारे देश में वो है बलवंत राय मेहता समिति, वेरी इंपॉर्टेंट। तो ये आपको याद रखें, इनके वर्ष मैच कराता है आपसे कौन सी समिति किस वर्ष आई थी, ठीक है। मैचिंग पूछ लेगा कि कौन सा सही गलत इनमें मैच्ड है, तो इसका आंसर ऑप्शन बी। सवाल नंबर अगला देखिए, निम्नलिखित में से पंचायतों की संरचना जो स्ट्रक्चर है हमारे पंचायत का, उनके बाबत उपबंध, उनके बाबत उपबंध करने का अधिकृत या इनमें से पंचायतों, सवाल यह है कि जो पंचायतें होती हैं, पंचायतों से संबंधित जो भी प्रोविजंस हैं, कानून हैं, उनको बनाने का अधिकार किसके पास है? राज्य, राज्यपाल के पास तो नहीं होता है, भारत की संसद के पास नहीं है, अभी पढ़ा था हमने, राष्ट्रपति के पास भी नहीं है, ये राज्य के पास होता है ये अधिकार। अभी देखा था हमने यूनियन, ये जो है स्टेट लिस्ट का सब्जेक्ट होता है पंचायत। नेक्स्ट, भारत में पंचायती राज की अनुशंसा के लिए बनी समिति के अध्यक्ष कौन थे? जो ये प्रश्न पूछ रहे हैं, इसमें एक अभी हमने समिति पढ़ी थी बलवंत राय मेहता समिति, है ना, वो फेमस है, लागू है हमारे देश में, तो उसके अध्यक्ष कौन थे यही पूछा हुआ है। हमने बताया था जो अध्यक्ष होते हैं उन्हीं के नाम पर वो समिति होती है, तो बलवंत राय मेहता के नाम से ऑप्शन मिलेगा या आपको, या B R Mehta, B for Balwant, R for Rai and Mehta, B R Mehta या बलवंत राय मेहता। नेक्स्ट, पंचायत पे बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं, पचास से ज्यादा क्वेश्चंस कराएँगे हम इस चैप्टर के आपको। अब देखिए, संविधान के किस भाग में पंचायती राज व्यवस्था संबंधी प्रावधान किए गए। मार्क कर लीजिए, जितने भी क्वेश्चन यहाँ पंचायती राज पर होंगे, एक एक प्रश्न आपकी पुरानी परीक्षाओं से पूछे हुए हैं ये। तो संविधान के किस भाग में है? आपको पता है भारत के संविधान में भागों की जो संख्या है वो 25 है। ये वर्तमान, वर्तमान में भारत के संविधान में इतने भाग हैं, लेकिन अगर आप मूल संविधान को देखोगे तो भारत के मूल संविधान में 22 भाग हुआ करते थे। अब इसमें से कौन सा भाग है जिसमें पंचायती राज के बारे में बताया हुआ है?
हमारे जो प्रैक्टिस सेट थे, सफलता प्रैक्टिस सेट को लेकर दो दिन का गैप हुआ है बीच में, हम एक दिन में जो है डबल प्रैक्टिस सेट कवर करेंगे अब। मतलब जो छूटे हुए हैं आपके, जो गैप हुआ है उसका टोटल रहेंगे इकतीस या तीस के आसपास आपके एग्जाम तक। चलिए, जो वर्तमान में भारत का संविधान है उसमें 25 भाग हैं, जो मूल संविधान था उसमें 22 भाग थे। अब एक भारत के संविधान में एक संशोधन किया गया, एक अमेंडमेंट किया गया किया गया जिसका नंबर था तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम 1992, उन्नीस सौ बानवे में। और इस संविधान संशोधन के तहत भारत के संविधान में एक नया भाग ऐड किया गया, पार्ट ऐड, ऐड किया गया जिसका नाम था भाग नौ, जो कि पंचायत, भाग नौ पार्ट नाइन पंचायत से संबंधित था, ये ऐड किया गया, जिसमें आर्टिकल कुल मिलाकर के आर्टिकल 16 थे। आर्टिकल 243 पूरा आर्टिकल है 243, उसमें क्लॉज हैं, सब क्लॉज हैं, ए बी सी डी करके और ओ तक गए हैं, ठीक है। तो ये याद रखेंगे कितना है कुल मिलाकर इसमें सिक्सटीन आर्टिकल है। आर्टिकल 243, 243 से लेकर के 243 ओ ये सब क्लॉज तक है, क्लॉज तक है ये, जो किससे संबंधित, किससे संबंधित है ये? पंचायती राज संस्थाओं से संबंधित है ये। सवाल का आंसर अब आप कर सकते हैं, क्लियर है आपको ये, ऑप्शन ए ही हो जाएगा इसका। ये भाग नौ में प्रावधान दिए गए, तो पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित जितने भी प्रावधान हैं वो किसमें दिए गए हैं? भाग नौ में दिए गए हैं। इसी संविधान संशोधन के तहत एक नई अनुसूची भी ऐड की गई थी, जो थी ग्यारहवीं अनुसूची। ये भी याद रखेंगे, ग्यारहवीं अनुसूची, इलेवेंथ शेड्यूल भी ऐड किया गया था इसी संविधान संशोधन के द्वारा। दोनों मार्क कर लेंगे, ये भी पूछा जाता है। तो ग्यारहवीं अनुसूची भी किससे संबंधित है? ये भी पंचायत से संबंधित है। एक ही बात हो गई, भाग नौ और अनुसूची ग्यारह पंचायतों के बारे में बात करते हैं। सवाल नंबर नेक्स्ट कुछ इस तरह से है, पंचायती राज से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है? गलत वाला छांटना है। चलिए देखिए, पंचायत व्यवस्था जो होती है, भारतीय ग्रामीण जीवन, जो गांवों का जीवन होता है, जीवन के युगों का एक अभिन्न अंग है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये पॉइंट, ये बात सही है बिल्कुल। अगर हम देखें तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम 15 अगस्त उन्नीस सौ तिरानवे से प्रभावी हुआ था। प्रभावी होने का मतलब है लागू, तो ये 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे से लागू हुआ था, ना कि 15 अगस्त से। जो बयानवे भी हमने लिखा है वो संशोधन बयानवे में किया गया था तिहत्तरवां, लेकिन इसको लागू किया गया था कब? 24 अप्रैल से, 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे। तो स्टेटमेंट दूसरा वाला आंसर हमारा सही है, जो सही नहीं है वो छांटना है। तो ये एक त्रिस्तरीय जैविक रूप से जुड़ा हुई एक तरीके से संरचना है, और ये संरचना है एक्चुअली।
भारतीय संविधान का अनुच्छेद 243 जी उसके महत्व को बताता है। बिल्कुल, क्योंकि 243 243 से लेकर के 243 ओ तक पंचायती राज के ही हैं सारे, तो ये उसी में शामिल है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। सवाल नंबर अगला, पंचायती राज व्यवस्था से निम्न में से कौन सी समिति संबद्ध नहीं है? वही प्रश्न जो हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। पाँचों समिति के नाम आपसे डिस्कस किए थे हमने। अशोक मेहता समिति, बी आर मेहता समिति थी, ये पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित थी, साल उन्नीस सौ सत्तावन में आई थी। उसके बाद में आई थी अशोक मेहता समिति, साल 1977 में आई थी। उसके बाद में जो समिति आई थी डॉक्टर पी वी के राव समिति, साल उन्नीस सौ पिचासी में आई थी। ये तीनों संबंधित है किससे? पंचायती राज से। लेकिन संथानम जो समिति है ये एक्चुअली संबंधित थी किससे? ये साल 1961 में आई थी ये समिति, इकसठ बासठ में आई होगी। और इस ये समिति जो विभाग होते हैं, डिपार्टमेंट्स अलग अलग, उनमें जो भ्रष्टाचार है उसके लिए ये बनाई गई थी। भ्रष्टाचार जो होते हैं उनको रोकने के लिए, उनके उनके एक तरीके से अध्ययन के लिए। नेक्स्ट, पंचायती राज व्यवस्था जो है ये जो अपनाई गई है, पंचायती राज व्यवस्था क्यों अपनाई गई थी? इसका एक जो जवाब है वो यही होता है कि लोकतंत्र है, डेमोक्रेटी डेमोक्रेसी है, डेमोक्रेटी को सॉरी डेमोक्रेसी को मजबूत करने के लिए डिसेंट्रलाइजेशन किया गया है पावर्स का, ठीक है। तो लोकतंत्र की शक्तियों के विकेंद्रीकरण के लिए, यानी जो लोकतंत्र है उसमें बड़े स्तर से लेकर गाँव स्तर तक शक्तियों का, पावर्स का डिस्ट्रीब्यूशन हो। जैसे केंद्र है, जैसे हमारे देश में सबसे पावरफुल क्या है, केंद्र है, यानी केंद्र सरकार। उसके बाद में राज्य यानी राज्य सरकारें होती हैं। उसके बाद में देखो ये बड़ी इकाई है, अगर देखा जाए प्रशासन के अकॉर्डिंग, राज्य उससे छोटी इकाई, राज्यों को बांटा गया किसमें, मंडल, ठीक है। एक मंडल में कई सारे जिले होते हैं, जिले और जिलों को बांटा गया है ब्लॉक्स में, ब्लॉक को बांटा गया है गांवों में। तो इस तरह से ये जो हमारी लोकतंत्र है, लोकतंत्र का हिस्सा यहाँ से शुरू एक तरीके से बड़े लेवल से, ये छोटे लेवल से बड़े लेवल तक, बड़े लेवल से छोटे लेवल तक, यानी सब कनेक्टेड है एक तरीके से। तो इसका आंसर क्या होगा, लोकतंत्र की शक्तियों का विकेंद्रीकरण करना यहाँ पर, ठीक है। तो पावर्स आप देखें, यहाँ पर केंद्र में प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति सब होंगे, राज्य में राज्यपाल होंगे, सीएम होंगे और बहुत सारे पद मंडल में अलग-अलग जिले शामिल होते हैं, फिर जिलों के हेड बनाए जाते हैं ब्लॉक्स में, फिर गांवों में। इस तरह से सब पावर्स, यानी पूरा प्रशासन यहाँ तक होता है। गांवों गांवों के प्रशासन को ही हम क्या बोल रहे थे, पंचायती राज। अगला इंपॉर्टेंट सवाल मार्क कर लीजिएगा, तेईसवां तेईसवां संविधान संशोधन 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे से देश में प्रभावी हुआ, यानी लागू हुआ, तो ये राजस्थान में प्रोत्साहित करेगा। बहुत ही अच्छा सवाल है, अच्छा सवाल कैसे है, इसकी लैंग्वेज को बहुत अच्छे से फ्रेम किया गया है। यानी आपको जो अभी जितने भी प्रीवियस क्वेश्चन पढ़ रखे हैं उसमें एक डेट हमने अभी डिस्कस की थी एक ऑप्शन में, आपको यहाँ से कनेक्ट कर रहा होगा। पहले तो इसको ठीक कर लीजिए, यहाँ पर तेईस नहीं तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम जो 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे से प्रभावी हुआ था, ये राजस्थान में प्रोत्साहित करेगा। क्या क्या मतलब हुआ? हमने बताया था आपको अभी पुराने क्वेश्चन में कि जो तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम है वो साल उन्नीस सौ बानवे में आया था। ये तिहत्तरवां संविधान सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट एक्ट 1992 में आया था, ये पारित हुआ था और साल 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे में ये प्रभावी हो गया था, इसको लागू कर दिया गया था। और जिस दिन इसको लागू किया गया था वो दिन था 24 अप्रैल, और हमारे देश में इसी दिन को 24 अप्रैल को हम पंचायत डे के रूप में या पंचायत दिवस के रूप में मनाते हैं, पंचायत दिवस के रूप में मनाते हैं। तो बात आई राजस्थान में ये प्रोत्साहित करेगा, इसको कैसे कनेक्ट करेंगे आप? क्योंकि जब ये एक्ट बना, ये अधिनियम बना, तो सबसे पहला राज्य राजस्थान हुआ इस पंचायती राज व्यवस्था को लागू करने वाला। इसी प्रश्न को ऐसे पूछता है जो बहुत ही फ्रीक्वेंट हो गया है कि भारत में पंचायती राज व्यवस्था लागू करने वाला प्रथम राज्य कौन सा है। ये प्रश्न को ऐसे पूछा जाता है जो भी आपके सामने है। इस सवाल को पढ़ करके आप नहीं समझ पा रहे होगे इसका आंसर कैसे करेंगे। तो जो स्थानीय सुशासन है हमारा, जो लोकल गवर्नेंस है, लोकल गवर्नेंस जो तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम के तहत जोड़ी गई थी हमारे संविधान में, उसको लागू करने वाला राजस्थान पहला राज्य था। तो पंचायती राज व्यवस्था को लागू करने वाला प्रथम राज्य कौन सा हुआ? राजस्थान हुआ। कब लागू किया इसने? यह भी याद रखिएगा कि 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को राजस्थान के नागौर जिले में शुरुआत की गई थी पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा इस पंचायती राज प्रणाली की। और दूसरा स्टेट कौन है पंचायती राज व्यवस्था को लागू करने वाला? वो आंध्र प्रदेश। इसने भी साल उन्नीस सौ उनसठ में भी में ही अपने देश, अपने राज्य में जो है आंध्र प्रदेश में पंचायती राज व्यवस्था को लागू किया या अपनाया था। अब आप कहेंगे ये न, ये 92 है और ये वर्ष इतना पहले कैसे है? भाई जो अभी हम डिस्कस कर चुके हैं बलवंत राय मेहता समिति साल उन्नीस सौ सत्तावन में ही आ गई थी, उसके बाद में ही दो साल बाद में ही ये चीजें लागू कर दी गई थी। और संविधान में रही, संविधान में ऐड करने की बात, तो वो एक संशोधन किया गया संविधान में भारत के, तब ये ऐड किया गया। इसको संवैधानिक दर्जा इस एक्ट से मिला था। पंचायती राज व्यवस्था को या पंचायतों को हमारे देश में जो संवैधानिक दर्जा मिला वो इस वर्ष में आकर मिला, ठीक है। अच्छा, इस सवाल पर फिर से आइए। एक्चुअली यहाँ पर एक चेंज करना है आपको। जो संथानम समिति थी, ये संथानम समिति भी किससे संबंधित है? ये भी इसी से संबंधित है, पंचायती राज व्यवस्था से ही संबंधित है। एक समिति और ऐड करेंगे, सादिक अली समिति समिति सादिक अली समिति, ये भी पंचायती राज से ही संबंधित समितियां हैं। एक्चुअली हमने चार से पांच का ही डिस्कशन किया था क्योंकि वही परीक्षा में पूछ ली जाती हैं, ठीक है। तो ये भी संबंधित है, ये भी संबंधित, तो सारे संबंधित है यहाँ पर, कोई भी ऑप्शन में ऐसा नहीं है।
सवाल नंबर अगला तो ये जितनी भी समितियाँ थी आपको पता चल गया उसका। एक बार फिर से देख लीजिए, ये सारी समितियाँ हैं जो संबंधित है किससे? पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित है ये सारी समितियाँ। ये भी संबंधित है, ये भी संबंधित है। पहले क्वेश्चन को करेक्ट कर लीजिएगा, संथानम समिति पंचायती राज से ही संबंधित है, सादिक अली समिति भी पंचायती राज से ही संबंधित है। नेक्स्ट वन, जिस समिति ने लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण यानी डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन और पंचायती राज की सिफारिश की थी, उसका सभापति कौन था? आंसर आप जानते हैं, सवाल का फ्रेम बदल दिया है, उसको पूछने का तरीका, ये बलवंत राय मेहता ही थे। नेक्स्ट वन, चलिए अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत के संविधान में, भारत के संविधान के भाग नौ में पंचायतों से संबंधित उपबंध हैं। ये बात अभी हमने डिस्कस की थी। कुछ अगले जो क्वेश्चंस हैं वो आप पिछले क्वेश्चन के आधार पर ही अब आंसर कर सकते हो, अगर नहीं भी पढ़ा है आपने यहाँ। जो नोट्स आपको दिए गए हैं उनको आपने पढ़ा होगा संविधान के, उसी के हिसाब से आप कर पा रहे होगे आंसर बहुत आसानी से। सब मैंने डिटेल में आपको पढ़ाया है और पीडीएफ में भी आपको दे दिया है। वीडियोस अगर नहीं देख पा रहे हैं तो सीधे पीडीएफ को ही पढ़िए उनको डायरेक्टली। अभी संविधान के संविधान सॉरी संविधान के भाग नौ में पंचायतों का जिक्र किया गया है। ये भाग ऐड किया गया था तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के द्वारा। ये बात सही है। भारत के संविधान के भाग नौ ए में नगर पालिकाओं से संबंध उपबंध किए गए हैं। ये बात बिल्कुल सही है। भाग नौ ए में नगर पालिकाओं को, म्यूनिसिपैलिटीज को बताया गया है। और इसके बाद एक और भाग है भाग नौ बी। भाग नौ बी में आप याद रखिएगा उसमें सहकारी समितियों के बारे में बताया गया है। सहकारी समितियां, कोऑपरेटिव सोसाइटीज, ये हो गया। और अभी अनुच्छेद 243 के दो के अनुसार प्रत्येक राज्य के लिए दो प्रकार की नगर पालिकाएँ हो सकती हैं, नगर परिषद और नगर निगम। इसकी अगर बात करोगे तो ये बात यहाँ तक तो ठीक है, लेकिन अनुच्छेद 243 ए के अनुसार तो कुछ और ही बताया हुआ है जो कि पंचायतों के बारे में है, ना कि नगर पालिका के बारे में है। ये वाला आर्टिकल हमने भी पीछे डिस्कस किया था। 243 वाला आर्टिकल 243 से लेकर के 243 ओ तक ये क्या है, ये ये पंचायत पर आधारित है, नगर पंचायत पर आधारित है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसमें केवल पहला ही ठीक है, ऑप्शन ए इज करेक्ट. चलिए सवाल नंबर अगला देखेंगे। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। किसी भी व्यक्ति को पंचायत का सदस्य होने के लिए या बनने के लिए न्यूनतम जो निर्धारित उसकी एज होती है वो 25 वर्ष होनी चाहिए। क्या ऐसा नहीं है? न्यूनतम एज उसकी 21 वर्ष होनी चाहिए, मिनिमम 21 वर्ष को कंप्लीट होनी चाहिए। तो ये स्टेटमेंट तो गलत हो जाती है। नेक्स्ट देखिए, पंचायत के समय जो पंचायत होती हैं, पंचायतों का जो गठन किया जाता है, सभी स्तर की पंचायतों का कार्यकाल जो शुरू होता है वो उनके पहले अधिवेशन से लेकर उन पहले अधिवेशन की जो तिथि होती है उससे जो पाँच वर्ष फिक्स होता है इतना, ठीक है।
तो पंचायत अगर पाँच साल से पहले भंग हो जाती है, भंग होने के पश्चात जब दोबारा से पुनर्गठन किया जाता है पंचायत का तो केवल जो समय बचा हुआ, मान लीजिए पाँच साल का पंचायत का कार्यकाल है और साढ़े छह साल यानी चार वर्ष और छह महीने ही ये चली, छह महीने यानी अभी ये छह महीने और बाकी थे इस पंचायत के, तो क्या हुआ, अगले छह महीने के लिए जो पुनर्गठन किया जाएगा नई पंचायत का, वो जो बाकी छह महीने रहे हैं उसके लिए ही रहता है वो समय। ये स्टेटमेंट ये बोल रहा है, तो ये तो ठीक है। अब ये तो हमने छह वर्ष, छह महीने का आखिरी छह महीने का एग्जाम्पल ले लिया, लेकिन अगर यदि भंग हुई पंचायत का जो निर्धारित कार्यकाल है अगर छह महीने से कम रह जाता है तो ऐसे चुनाव कराए जाते हैं फिर, तो ऐसे चुनाव जो है नहीं कराए जाते हैं। जो पुनर्गठित पंचायत का जो कार्यकाल है वो जो शेष अवधि है उस तक रहेगा रहेगा। तो इसमें ये ये वाला स्टेटमेंट तो सही है, केवल दूसरा ही सही है इसमें बी ऑप्शन। सवाल नंबर अगला देखिए, संविधान के तिहत्तरवें संशोधन के द्वारा पंचायतों को निर्दिष्ट किए जाने वाले कार्य निम्नलिखित में से किसमें वर्णित हैं? तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम साल उन्नीस सौ बानवे में किया गया था, जिसके तहत भारत के, जिसके तहत भारत के संविधान में भाग नौ ऐड किया गया। भाग नौ के साथ साथ इसमें अनुसूची अनुसूची नंबर ग्यारह भी ऐड की गई, अनुसूची ग्यारह भी ऐड की गई। तो इसमें भाई भागों में तो ऑप्शन नहीं दे रखा है, तो अनुसूची पे पहुंचाया हुआ है ऑप्शन ए, ग्यारहवां शेड्यूल है। सवाल नंबर अगला देखिए, पंचायती राज से संबंधित निम्न, निम्नलिखित समितियों को उनके कालक्रम में व्यवस्थित करना है आपको, यानी जो समितियां आई हैं उनको एक ऑर्डर में लगाना है। ये पहले ही बताया जा चुका है क्वेश्चन, इसका आंसर आप कर सकते हैं। इसमें से पहले आई थी उन्नीस सौ सत्तावन में आई थी बी आर मेहता समिति, साल उन्नीस सौ सतहत्तर में आई थी अशोक मेहता समिति, फिर साल उन्नीस सौ पिचासी में आई थी जी वी के राव समिति और एल एम सिंघवी समिति इसके बाद 1986 में आई थी। अब आप मैच कर सकते हो। नेक्स्ट देखें, पंचायत के चुनाव कराने के लिए निर्णय किसके द्वारा लिए जाते हैं? जब ये सब्जेक्ट मैटर है किसका, ये विषय है किसका, राज्य सूची का विषय है, तो इसमें राज्य सरकारों का ही हस्तक्षेप होगा। राज्य सरकारें इसमें क्या करेंगी, कानून बनाएंगी और राज्य सरकार इसका क्या करेगी, इलेक्शन भी करवाएगी। तो अपना राज्य का एक राज्य निर्वाचन आयोग, जिसे हम बोलते हैं स्टेट इलेक्शन कमीशन होता है, राज्य निर्वाचन आयोग का जो अगर आप बात करोगे, यहाँ पर लिख लेते हैं इसको, ये भी प्रश्न पूछा हुआ है, राज्य निर्वाचन आयोग, राज्य निर्वाचन आयोग यानी state election commission, article number, ये आर्टिकल है, आर्टिकल नंबर 243 में इसका वर्णन किया गया है और यही पंचायतों के चुनाव भी कराता है। तो राज्य सरकार ऑप्शन भी सही। सवाल नंबर अगर देखें, भारत में पंचायती राज व्यवस्था सबसे पहले राजस्थान में लागू की गई थी साल उन्नीस सौ उनसठ में, 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ में लागू की गई राजस्थान के नागौर ज़िले से। और यहाँ दूसरा स्टेट हमने बताया था, सेकंड स्टेट कौन सा था? आंध्र प्रदेश था। इस ऐसे ऐसे ही पूछा हुआ है प्रश्न। कभी कभी पहले को इंपॉर्टेंस नहीं दी जाती है परीक्षाओं के लिहाज से, दूसरे को पूछ लिया जाता है क्योंकि दूसरे को कम लोग याद रखते हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर अगला देखें, बलवंत राय मेहता समिति की प्रजातांत्रिक विकेंद्रीकरण की सिफारिश जो थी वो जिला स्तर पर, ब्लॉक स्तर पर, ग्राम स्तर पर, तीनों स्तर पर थी ये। ये बिल्कुल सही है। तो ये त्रिस्तरीय थी, बाकी इनमें से कोई सा भी ठीक नहीं है, ये सही। सवाल नंबर अगला देखिए, जो पंचायत होती हैं, पंचायतों का चुनाव कितने वर्ष के गैप में किया जाता है? आंसर आपको पता है, पाँच वर्ष के लिए होता है पंचायत का जो कार्यकाल है। आर्टिकल याद रखिएगा इसके लिए आप, अनुच्छेद 243 में सब कुछ लिखा हुआ है, एबीसीडी में दिया हुआ है, तो आर्टिकल 243 का क्लॉज ई सब क्लॉज थ्री तीन में बताया गया है कि पहले इस आर्टिकल को याद रख लीजिएगा, ठीक है। इसी में बताया गया है कि पंचायत के जो निर्वाचन होंगे, इलेक्शन होंगे, जो पुरानी वाली पंचायत है उसका कार्यकाल समाप्त होने से पहले ही करा जाना आवश्यक होता है। तो प्रत्येक पाँच वर्ष निर्धारित की गई है इसकी तिथि, इसका जो कार्यकाल है पंचायत का। सवाल नंबर अगला भी कर सकते हो आप अपने हिसाब से। संविधान के तिहत्तरवें संशोधन में कौन कौन से शामिल हैं? तिहत्तरवें संविधान संशोधन के तहत 1992 के तहत, देखो ये बार बार हम क्यों लिखते हैं, बोलते हैं, ताकि दिमाग में आपके फिट होता रहे। चीज़ें दोहराई जब जाती हैं तो हमें ज़्यादा देर तक याद रहती हैं, ज़्यादा समय तक याद रहती हैं। तो ये कब हुआ? 1992 में। इसके तहत जो है पंचायती राज व्यवस्था हमारे देश में लागू की गई और उसमें बलवंत राय मेहता समिति वाला जो मॉडल है उसको अपनाया गया, जिसमें जिला स्तर पर, क्षेत्र स्तर पर, ग्राम स्तर पर, ये तीन स्तर पर जो है क्या किया हमने, पंचायती राज व्यवस्था को अपनाया, लागू किया। तो इसमें ऑप्शन बी आ जाएगा इसका, इसमें नगर पंचायत का कोई जिक्र नहीं है। आज के सेशन में हम रहने देंगे इतने ही क्वेश्चंस को। अब हम जो है कल से स्टार्ट करेंगे अपने जो प्रैक्टिस सेट है रेगुलर वाले जो आ रहे थे, सफलता प्रैक्टिस सेट को रिज्यूम करेंगे। वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा। बाकी विषय के भी अब स्टार्ट करते हैं हम लोग। अब समय जो है हमारे पास काफ़ी नहीं है और बुक्स वगैरह का भी डिस्कशन करेंगे, अब किस किस बुक से आप पढ़ सकते हैं लास्ट समय में। कल ये डिस्कशन रहेगा हमारा। इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू.